नमस्कार, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम bhagyam में और bhagyam के भी इस विशेष सेगमेंट में जहां पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड के जरिए, Tarot Card के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है और अगर किसी प्रकार का कोई चैलेंज है तो उसके लिए हम डिवाइन गाइडेंस लेते हैं कि कैसे हम चैलेंज को ओवरकम कर सकते हैं। और ये जो गाइडेंस होती है ये 1 से लेकर 9 मूलांक तक की होती है। यदि आपको नहीं पता कि आपका मूलांक कौन सा है तो आपको एक उदाहरण देकर समझाना चाहूंगी कि अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 21 यानी कि 21, तो 2 और 1 को आप जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर 3। नंबर 3 होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 13 जुलाई 2023। आज की जो तारीख है 13 यानी कि नंबर 13, उसको जब हम जोड़ते हैं यानी कि 1 और 3 को जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर 4। तो आज की जो तारीख है उसका मूलांक है नंबर 4 और नंबर 4 के जो स्वामी होते हैं वो होते हैं राहु। तो आइए दोस्तों जानते हैं कि क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है आज 1 से लेकर 9 मूलांक तक के जातकों पर। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपको कुछ आसान और सरल से टिप्स मैं आपको देना चाहूंगी। दोस्तों, नहाना हमारे जीवन की एक ऐसी प्रक्रिया है जो कि हम बहुत सामान्य रूप से लेते हैं कि हम सुबह सो के उठ रहे हैं, अपनी दिनचर्या में हमारा नहाना ज़रूरी है, उसके बाद पूजा पाठ करेंगे, अपने काम पे निकल जाएंगे। लेकिन क्या आपको पता है कि जो नहाना, अगर आपने इसे थोड़ा सा भी मोल्ड कर दिया, आपने इसे ज़रा सा भी आध्यात्म से कनेक्ट कर दिया, तो आपका ये नहाना ही आपके जीवन में बहुत सारी उपलब्धियां लेकर आ सकता है। तो आइए बिना देर के शुरुआत करते हैं अपने आज के कार्यक्रम की और जानते हैं मूलांक 1 के लिए परमात्मा हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 13 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक 1 के लिए हमें बताया जा रहा है ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड है। आपका जो लकी नंबर है वो है नंबर 5 और आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन से आपकी जिंदगी में एक बड़ा बदलाव आ रहा है। अब ये जो बदलाव है ना, ये दोस्तों बदलाव की जहां हम बात करते हैं तो व्यक्ति दर व्यक्ति ये बदलाव की परिभाषा अलग होती है। जो यहाँ गाइडेंस आती है ना, उसका मीनिंग बहुत सारे लोगों के लिए अलग अलग हो सकता है। तो अब ये जब ट्रांसफॉर्मेशन की बात आती है तो ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब है कहीं ना कहीं खुद के अंदर एक बड़ा परिवर्तन आना। आपकी सोच विचार आपके बदल सकते हैं, आपके कपड़े पहनने का ढंग बदल सकता है, आपका बातचीत का तरीका बदल सकता है, आप बहुत ज़्यादा अवेयर होके, बहुत ज़्यादा कॉन्शियस होके अपनी चीज़ों को कर सकते हैं। इसके अलावा अगर मैं भौतिकता की बात करूं तो आप जॉब में परिवर्तन कर सकते हैं, स्थान परिवर्तन कर सकते हैं, ऐसा विचार आपके मन में उठ सकता है। तो कुल मिला के जो आज का दिन है वो आपकी बेहतरी के परिवर्तन के लिए है। So whatever is going to happen, जो भी चेंज आ रहा है, जो भी ट्रांसफॉर्मेशन आ रहा है, वो आपकी बेहतरी के लिए है। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 13 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक दो के लिए हमें कहा जा रहा है प्लेफुलनेस का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है आपकी एनर्जी बहुत अच्छी है, लेकिन इस एनर्जी का सदुपयोग आपको टेंशन लेके या बहुत ज़्यादा सीरियस होके नहीं करना है, बल्कि जितना ज़्यादा आज आप हंसते खेलते अपने कार्यों को करेंगे उतना ही बेहतर ढंग से आपकी चीज़ें जो हैं वो पूर्ण होंगी, संपन्न होंगी और आपका जो आकर्षण है वो आज बढ़ेगा। क्योंकि जब आपके काम करने का तरीका प्लेफुल होता है, ऐसा कहा गया है ना कि जब आप अपने काम से प्रेम करते हैं तो आपको कभी भी थकान नहीं होती उस कार्य से। तो आपको कहा जा रहा है कि जो भी आज आप काम करेंगे उसको अगर आप अपना पैशन, अपना लव समझ के करेंगे तो उसमें आपको सफलता ज़रूर मिलेगी और कहीं ना कहीं आपके काम करने के तरीके को देखकर आपके आसपास के लोग आपसे आकर्षित होंगे। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 13 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक तीन के लिए हमसे कहा जा रहा है साइलेंस का कार्ड है। आपका लकी नंबर जो है वो है नंबर सेवन और आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन अपनी वाणी पर नियंत्रण रखना बहुत ज़रूरी है। आपकी वाणी में किसी भी प्रकार का अहंकार का भाव नहीं आना चाहिए, किसी का दिल ना दुखाएं, बल्कि आज के दिन आप जितना ज़्यादा अपने आप को शांत रखेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा रहने वाला है। अब ये जो शांत रहना है, कहते हैं ना, सही समय पर सही निर्णय लेना और बहुत सारे नकारात्मक माहौल को एक मौन जो है वो चुप करा सकता है। तो वही आज की आपकी स्थिति है। सोच समझ कर आप बात करें, आपकी बातों को अन्यथा भी लिया जा सकता है। तो आज के दिन कोई भी आप बड़ा कम्युनिकेशन हो, महत्वपूर्ण कम्युनिकेशन हो, अगर आपको अपनी बात को लोगों के सामने प्रेजेंट करना है, मीडिया के सामने आपको आना है, इमेज बिल्डिंग का जो काम है, पीआर का जो काम है, आज करना आप अवॉइड करें। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए कैसा गुजरने वाला है हमारा आज का दिन। परमात्मा हमें क्या गाइड कर रहे हैं आज 13 जुलाई 2023 के लिए। आज की तारीख का जो जोड़ है वो भी है नंबर चार, मूलांक चार की हम बात कर रहे हैं। हमें कहा जा रहा है ऑर्डिनरीनेस का कार्ड है। नंबर आठ आपका लकी नंबर है और आपको कहा जा रहा है कि छोटी छोटी बातों पर, छोटी छोटी चीजों पर आपको खुश रहना है। आज आपको अति महत्वाकांक्षी होने से बचना होगा, बल्कि जो कुछ आपके पास है उसको एक्सेप्ट कीजिए, उसे आप स्वीकार करें, परमात्मा को उसका धन्यवाद दें, क्योंकि बहुत सारे लोगों के पास वो कुछ भी नहीं होता जो आपके पास मौजूद है।
मैंने देखा है बहुत सारे लोग जो हैं वो संतुष्ट नहीं होते, कहते नहीं नहीं मुझे तो और मैं ये कर सकती हूँ, मैं वो कर सकती हूँ, मुझे ये चाहिए, मैं इसको डिज़र्व करती हूँ। आपकी बात सही है, आपको लगता है ये सब चीज़ें, लेकिन जो भी कुछ आज आपके पास है, आपकी एनर्जीज क्या कह रही हैं, आज जो भी कुछ आपके पास है, फिर वो आपको पसंद हो नहीं हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपको डिवाइन क्या कह रहे हैं, थोड़ा सा उसकी कद्र करना सीख जाइए। फिर वो चाहे आपकी नौकरी हो, फिर वो चाहे आपका घर हो, आपका परिवार हो, आपके अपने पार्टनर हो, आपको उनका आज क्या करना है, आपको उनकी कद्र करनी है। आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए कैसा गुजरने वाला है हमारा आज का दिन, यानी कि 13 जुलाई 2023। और मूलांक पांच के लिए हमसे कहा जा रहा है, पॉसिबिलिटीज का कार्ड है, लकी नंबर है आपका नंबर दो, और आपको कहा जा रहा है कि जो भी कुछ आज आप काम कर रहे हैं, जो भी कुछ आप निर्णय ले रहे हैं, जिस भी पाथ पर चल रहे हैं, आप उससे और बेहतर भी कर सकते हैं। बहुत सारी संभावनाएं आज आपके लिए जनरेट हो रही हैं। कहीं ना कहीं आपके कार्य में जो है आपको एक से अधिक काम मिल सकता है। कुल मिला के देखा जाए तो आज आपको डिवाइन क्या गाइड कर रहे हैं कि जो आप सोच रहे हैं, अपनी सोच को और ब्रॉड कर लीजिए, क्योंकि हो सकता है केवल आप एक दरवाज़ा खोल रहे हो अपने करियर का या अपनी लाइफ की ग्रोथ का, लेकिन परमात्मा ने वहाँ एक के साथ साथ एक दरवाज़ा और रखा हो कि आपको दोनों दोनों हाथों में लड्डू मिले। लेकिन उसके लिए क्या ज़रूरी है, आत्मविश्लेषण। आज के दिन आपको ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ प्राप्त हो सकती हैं, तो बिल्कुल निगाह अपनी बनाए रखनी है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक छह के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 13 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक छह के लिए हमसे कहा जा रहा है, करेज का कार्ड है, लकी नंबर है नंबर आठ, और आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपकी हिम्मत, आज के दिन आपका करेज, आपकी बहादुरी आपको आज सफलता दिलाएगी। कहीं ना कहीं थोड़ा सा चैलेंज है चीज़ों को हासिल करने में, प्राप्त करने में, कुछ कठिनाइयां, कुछ परेशानियां आ सकती हैं। अपने डिज़ायर रिजल्ट तक पहुंचने में थोड़ी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन परास्त हो जाएंगे ऐसा संभव नहीं है, क्योंकि परमात्मा की कृपा आपके साथ है और आप अपने किसी भी चैलेंज को बहुत इजीली ओवरकम कर सकने की ताकत रखते हैं। तो आज आपको क्या करना है, अपने टैलेंट पर आपको भरोसा रखना है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 13 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक सात के लिए हमसे कहा जा रहा है, प्रोजेक्शन का कार्ड है, लकी नंबर है आपका सात, और आपको कहा जा रहा है कि जो आप सोच रहे हो, जैसा आप करते हो, Whatever you are, whatever your energy and vibration is, actually आप वही चीज आगे से प्राप्त कर रहे हैं। आपकी ज़िंदगी में जो भी कुछ हो रहा है वो आपका अपना मिरर इमेज है। अगर आप किसी भी तरीके से आज इमोशनली हर्ट हो रहे हैं या आपके थॉट प्रोसेस में आपके किसी से कोई विवाद हो रहा है, ऐसी कोई नेगेटिव एनर्जी अगर आप महसूस कर रहे हैं, तो यकीन मानिए पहला परिवर्तन आपको बाहर नहीं बल्कि अपने भीतर लाना होगा। अगर आपको लगता है कि आपके साथ कोई व्यक्ति सही व्यवहार बर्ताव नहीं कर रहा है, तो क्या होता है ना कि this is all a process of karma, हमारा अपना प्रोजेक्शन, जो हमने दिया वो हमें मिल रहा है। तो अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है तो बाहर वाले को नहीं, पहले अपने आप को बदलिए। सबसे पहले तो एक्सेप्ट करिए, स्वीकार करिए इस बात को। आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं। आज 13 जुलाई 2023 के लिए और मूलांक आठ के लिए हमें कहा जा रहा है, हारमोनी का कार्ड है, लकी नंबर है आपका एक और आपको कहा जा रहा है कि आज का दिन लव कंपैशन से भरा रखें। जितना ज़्यादा आप प्रेम और करुणा में रहेंगे उतना ही अधिक आपको आज सफलता मिलेगी। बहुत सारे आपके अपने इंट्यूशन पावर आपकी स्ट्रांग होगी। कहीं ना कहीं आपको अपनी आपकी लाइफ में जो आपका प्रेम है जिसकी आप तलाश कर रहे थे वो आपको प्राप्त होगा। आपको अपनी अपॉर्चुनिटी जो आप चाह रहे थे वो चीज़ें आज आपको प्राप्त होंगी, बशर्ते आपका जो केंद्र है, आपके जो कार्य करने का केंद्र है वो है आपका हृदय चक्र। तो आपके हृदय भाव में परमात्मा के प्रति, लोगों के प्रति प्रेम और करुणा का भाव हो और साथ ही साथ आस्था पूरी हो। यकीन मानिए रिजल्ट पॉजिटिव आएगा। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक नौ के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 13 जुलाई 2023 के लिए और मूलांक नौ के लिए हमें गाइड किया जा रहा है। नथिंगनेस का कार्ड है, आपका लकी नंबर है नंबर पाँच और आपको कहा जा रहा है कि आज का दिन एज यूजुअल आपका गुजरने वाला है। बहुत कुछ खास नहीं है, कोई बहुत बड़ा कोई टास्क नहीं है, बस जैसा हो रहा है उसे एज it is आप एक्सेप्ट करें। साथ ही साथ आपको ये भी कहा जा रहा है कि थोड़े अपने अस्तित्व के ऊपर आपको काम करना है, आपको अपनी सेल्फ इमेज पे काम करना है, अपने कहते हैं कि स्वाध्याय करना है, कुल मिला के अपने आप को अपग्रेड करने के लिए अब आपको सोचना है। आपका दिन शुभ हो। दोस्तों ये थी रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। आप लोगों से इतना प्रेम और सम्मान हमें हमारे कार्यक्रम के लिए मिल रहा है, उसके लिए आपका, हमारी पूरी टीम तहे दिल से आपका धन्यवाद देती है। आपके भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।
1200.